जय सच्चिदानंद फ्रेंड्स, Sunita Rajput के चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे महाराष्ट्र की फेमस मटकी की उसळ और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है खाने में। इसके लिए लिया है मैंने मटकी और काले चने, इसको अंकुरित कर लिया है इस तरीके से। इसको हम अच्छे से वॉश करेंगे और एक पतीले में डालेंगे और पतीले में डालेंगे हम पानी। पानी इतना डालेंगे कि उसमें अंकुरित मटकी है वो पूरी डूब जाए। अब इसमें डालेंगे हम नमक, एक से डेढ़ चम्मच लिया है और इसमें आधा चम्मच डालेंगे हल्दी और इसको हम बॉईल करने के लिए रख देंगे धीमी आंच पर। अब एक कढ़ाई लेंगे हम, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे और इस, इसमें एक प्याज डालेंगे लंबा कटा हुआ और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये इस तरीके से इतना फ्राई करना है हमको कि इसका कलर चेंज हो जाए। अब इसमें डाल देंगे हम ग्रेटेड किया हुआ सूखा नारियल, दो से तीन चम्मच लिया है मैंने। सूखा नारियल डालते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। इसको हम फ्राई कर लेंगे और इसमें डालेंगे हम आधा इंच अदरक का टुकड़ा और आठ से दस कलियां लहसुन की। इन सबको भी हम फ्राई कर लेंगे। और फ्राई होने के बाद हम गैस ऑफ कर देंगे। अब इधर हमारा अंकुरित मटकी है ये भी पक गया है। बहुत नहीं पकाना है इसको, आधा ही पकाना है, ज़्यादा भी गला, गली हुई अच्छी नहीं लगती है। अब ठंडा होने के बाद ये मसाला हम मिक्सर के जार में डालेंगे और इसमें दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे और इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे हम। अब कढ़ाई में हम तेल डालेंगे चार से पाँच चम्मच। इसमें तेल ज़्यादा रहता है तो ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, दो तेज़ पत्ता और एक चुटकी के करीब हींग। और जो हमने भी मसाला का पेस्ट बना के रखा था वो मसाला डाल देंगे इसमें। प्याज, नारियल, अदरक और लहसुन, इसको भून के जो हमने पेस्ट तैयार किया था वो इसमें डालेंगे और इसको फ्राई कर लेंगे अच्छे से। अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और एक चम्मच डालेंगे हम तीखी लाल मिर्च और एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे इसमें और वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर और वन फोर्थ ही हम नमक डालेंगे, क्योंकि हल्दी और नमक हम ऑलरेडी पहले ही डाल चुके हैं। और आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। इन सबको अच्छे से हम भून लेंगे और इसमें डालेंगे हम तीन से चार चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इस तरीके से हम भूनते हुए डालते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। इसको अच्छे से हम भून लेंगे। अब ये पक चुका है, तेल छोड़ दिया है मसाले ने, अब ये एकदम तैयार है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब इसमें हमने जो बॉईल करके रखा था मटकी वो डाल देंगे इसमें।
इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक्कन लगा के करीब पाँच मिनट तक इसको हम पका लेंगे, ताकि मटकी में अच्छे से मसाला मिक्स हो जाए। ये इस तरीके से एकदम स्वादिष्ट मटकी की सब्ज़ी तैयार हो गई है। अब इसमें हम हरी धनिया से गार्निशिंग करेंगे। अगर आपको ये चैनल पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। ये तैयार हो गई हमारी सब्ज़ी। Thank you for watching. जय सच्चिदानंद।